Five four three two one. यदि गंभीरतापूर्वक विचार किया जाए तो हमें विदित होगा कि जिन पदार्थों को हम जड़ कहते हैं, वे भी किसी न किसी रूप में गतिवान बने रहते हैं। पृथ्वी, सूर्य, चंद्र आदि गतिवान हैं। एक स्थान पर रखे हुए पदार्थ, खूंटी पर टंगे हुए वस्त्रादि कभी-कभी अपने आप गिर पड़ते हैं। बात सही है कि जो हमें गतिवान नहीं दिखाई देता है, वह भी वस्तुतः गतिवान है। उपनिषद कहता है कि ब्रह्मांड स्थिर प्रतीत होता है, परंतु वह भी गतिमान है। तदेजति तनय जति। संवेदनशीलता की सीमाएँ हमारे ज्ञान की भी सीमाएँ बनती हैं। वस्तुतः गति सृष्टि का शाश्वत एवं सर्वव्यापी नियम है। तब हम गतिहीन होने की ओर, निष्क्रिय होने की ओर प्रवृत्त होने का प्रयत्न क्यों करें? निष्क्रिय व्यक्ति जीवित लाश कहा जाता है। क्या कोई भी व्यक्ति चाहेगा कि उसको इतना निकम्मा एवं मृत तुल्य समझा जाए? यदि सूर्य, चंद्र, पृथ्वी, वायु गतिहीन हो जाएँ, चलना बंद कर दें तो क्या हो? हमारे ऊपर क्या बीते? क्या हमने कभी सोचा है? मनुष्य यदि हाथ पर हाथ रखकर बैठ जाएँ, सर्वथा निष्क्रिय होने की बात करने लगें तो परिणाम क्या हो? हम अपने विनाश का मार्ग स्वयं प्रशस्त करेंगे। यदि इस प्रश्न का सीधा सा उत्तर है, युद्ध स्थल में पहुंचकर अर्जुन ने प्रायः ऐसा ही किया था। संजय के शब्दों में, रणभूमि में शोक में उद्विग्न मन वाले अर्जुन इस प्रकार कहकर बाण सहित धनुष को त्याग कर रथ के पिछले भाग में बैठ गए।
अर्जुन को युद्ध में प्रवृत्त करने के लिए भगवान श्री कृष्ण को श्रीमद् भगवत गीता का उपदेश देना पड़ा। हमारे जीवन को प्रेरणा प्रदान करने के लिए गीता रूपी भगवान सदैव हमारे सामने प्रस्तुत रहते हैं। सामान्य अनुभव की बात है। डॉक्टर के परामर्श के अनुसार हम जब पूर्ण विश्राम करते हैं, तब भी सर्वत्र निष्क्रिय नहीं रहते हैं। भोजन, शयन, मलमूत्र त्याग आदि कार्य चलते रहते हैं, बोलते भी हैं, चिंतन भी करते हैं। निसंदेह कोई भी मनुष्य किसी भी काल में क्षण मात्र भी बिना कर्म किए नहीं रहता, क्योंकि मनुष्य सदा प्रकृति जनित गुणों द्वारा कर्म करने के लिए बाध्य किया जाता है। इसी संदर्भ में भगवान श्री कृष्ण का यह कथन हमें सावधान भी करता है कि यदि मैं कर्म न करूं तो सब मनुष्य नष्ट भ्रष्ट हो जाएं, अनुसारी परिणाम होगा प्रलय।